दो जून 2023 शाम के सात बजे और एक ज़बरदस्त भीषण दुर्घटना, रेल दुर्घटना बालासोर जो कि उड़ीसा में पाया जाता है, होती है। तीन ट्रेनें आपस में टकराती हैं और फलस्वरूप इसकी वजह से 300 लोग करीब अपनी जान गंवा देते हैं और हज़ारों लोग घायल पाए जाते हैं। इस रेल दुर्घटना ने पूरे भारत में एक दुख की लहर पहुंचाई है। मैं भी जब आपके सामने इसके बारे में बात कर रहा हूँ, मुझे दुख के साथ ये आपके सामने शेयर करना पड़ रहा है कि वो लोग जो जीवन के बारे में बहुत कुछ सोचा, हम ये करेंगे, वो करेंगे, यहाँ जाएँगे, वहाँ जाएँगे, ये प्लान है, कई प्रकार की आशाओं के साथ उन्होंने उस ट्रेन में ट्रैवल किया होगा। लेकिन अंत क्या है? जैसे कि आप देख रहे हैं इस स्लाइड में एक ज़बरदस्त ज़बरदस्त दुर्घटना हुई जो कि हमारे ट्रेन दुर्घटनाओं में सबसे भीषण दुर्घटना बताई जाती है। और जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि कितने लोगों का अंत दर्दनाक मौत से हुआ। और भी लोग मरे होंगे जिसके बारे में हमें पता नहीं है। क्या यही जीवन की आशा है हमारे जीवनों में? आज मैं आपके सामने इसी से संबंधित बताना माँगता हूँ कि जीवन की अनिश्चितता, क्या हम अपने जीवन पर भरोसा रख सकते हैं? ये जो उड़ीसा में हुआ दो जून को सात बजे, किसको पता था? किसी को पता नहीं। और हम देखते हैं कि किसी ने अपना माँ खो दिया, किसी ने अपना बाप खोया, किसी ने अपना भाई, किसी ने अपना पति, पत्नी, परिवार, बच्चे, दोस्त, यार, और एकदम से शांत हो गया। क्या इसी को हम जीवन कहते हैं? एक प्रश्न है और आप भी सोच रहे होंगे किस प्रकार की दर्दनाक मौत से ये गुजरे होंगे। और ये बात आज आपके सामने, मेरे सामने एक खुले रूप से बताती है दर्दनाक मौत। क्या हम जीवन पर अब भरोसा रख सकते हैं? हम इस दुनिया में जन्म लेते हैं, तरह तरह की शिक्षा, दीक्षा करके हम बहुत प्लान करते हैं। हमारी बड़ी भारी आकांक्षाएँ होती हैं, सपने होते हैं, और फिर एक झटके के साथ, एक झटके के साथ वो जीवन का अंत हो जाता है। पता नहीं आपने सुना होगा कि नहीं, वो गाना बड़ा पुराना गाना है, जिंदगी का ये सफर है, ये कैसा सफर, कोई समझा नहीं, कोई जाना नहीं। सच में इस गीत के पीछे एक बड़ा भारी भेद है, सीक्रेट है कि क्या हम अपने जिंदगी पर, जीवन पर भरोसा रख सकते हैं? जीवन की अनिश्चितता नहीं, नहीं कर सकते हैं। और आज मैं इसी के सब्जेक्ट के ऊपर, इसी विषय पर बाइबल में से कुछ बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा कि बाइबल इसके बारे में क्या कहती है, जीवन के बारे में। चलिए सुन लेते हैं परमेश्वर का वचन। पहला मैं आपके लिए पढ़ूंगा याकूब की पत्री, याकूब की पत्री और उसका चार अध्याय तेरह से सत्रह पद। याकूब की पत्री उसका चार अध्याय तेरह से सत्रह, जो हमारे जीवन के बारे में बात करता है कि कैसा ये एक धुआं है, कैसा ये एक वेपर है, वाष्प है, भाप है, कुछ समय है और चला जाता है, कुछ समय वो जिंदगी बिताता है और इस दुनिया से चला जाता है। चलिए मैं पढ़ देता हूं परमेश्वर का वचन आपके लिए। याकूब की पत्री उसका चार अध्याय तेरह से सत्रह, यहां इस प्रकार से लिखा हुआ है, तुम ये कहते हो आज या कल हम किसी और नगर में जा करके वहां एक वर्ष बिताएंगे और व्यापार करके लाभ उठाएंगे, और ये नहीं जानते कि कल क्या होगा। अरे सुन तो लो, तुम-, तुम्हारा जीवन है ही क्या? तुम तो मानो धुंध के समान हो जो थोड़ी देर दिखाई देती है फिर लुप्त हो जाती है। इसके विपरीत तुम्हें यह कहना चाहिए, यदि प्रभु चाहे तो हम जीवित रहेंगे और यह या वह काम करेंगे। पर अब तुम अपनी डींग मारने पर घमंड करते हो, ऐसा घमंड बुरा होता है। इसलिए जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए पाप है। बड़ा एक ऐसा यहाँ पर विवरण दिया गया है जो आम आदमी की लो-, जीवन में ऐसा होता है। कई लोगों ने जो ये ट्रैवल किए होंगे उस दिन उड़ीसा में, जो तीन दो ट्रेनों में किस प्रकार के उन्होंने प्लान्स बनाए होंगे। कोई शादी ब्याह के लिए जा रहा होगा, आ, कोई ग्रेजुएशन के लिए जा रहा होगा, आ, कोई बड़ी खुशी से अपने लोगों से मिलने के लिए जा रहा होगा, और अंत में लाशों का ढेर वहाँ उड़ीसा में, बालासोर में, भुवनेश्वर में पाया जाता है। लोग तड़प रहे हैं अपने लोगों को देखने के लिए। आपने देखा होगा टेलीविजन में किस प्रकार से लोग बिलक बिलक कर रो रहे हैं कि हम अपने बेटे की लाश को नहीं देख पा रहे हैं, हमारा कोई बहन खो गया, और सब बेचारे इधर उधर भाग रहे हैं। जीवन, क्या यही जीवन है? एक आदमी पूछता है, क्या यही जीवन है? क्या इसीलिए हम जीते हैं कि एक दर्दनाक मौत के साथ हम इस दुनिया से चले जाएं? बहुत दुख की बात है। जहां तक शारीरिक बात है, मान, मानव की बात है, ये बहुत ही दुख की बात है। लेकिन परमेश्वर का वचन इसके ऊपर यही बात कहता है कि हमें अपने जीवन पर भरोसा नहीं रखना है कि कल क्या होगा, कल क्या, हम नहीं नहीं कह सकते। ये डेथ या मौत हमें फोन करके नहीं आती है कि भाई मैं आ रहा हूं तुम्हें लेने के लिए। ये एकदम से अचानक से हो जाता, जैसा कि ये एक्सीडेंट जो आप इस स्लाइड में देख रहे हैं अचानक से हो गया। क्या हम अपने जीवन का जीवन पर घमंड कर सकते हैं? मेरे ख्याल में हमें जीवन पर तो घमंड नहीं करना चाहिए, लेकिन उस पर घमंड करना चाहिए जो हमें जीवन देता है, हमें श्वास देता है, हमें श्वास देता है। और आज का दिन हमारे लिए एक बड़ा आशीष का दिन है। कल के बारे में किसको पता? हाँ, परमेश्वर जिसने हमें जीवन दिया है उसे तो खैर पता है। उसे यह भी पता है कि हमारा हमारा जन्म कब होगा और हमारा मरण कब होगा, उसे सब पता है। और उसी के आधार पर हम देखते हैं परमेश्वर का वचन बड़ा सटीक कहलाया जाता है। चलिए मैं और कुछ पदों को आपके सामने पढ़ना मांगता हूं। पाया जाता है भजन संहिता उसका उनतालीस अध्याय, भजन संहिता उसका उनतालीस अध्याय चार और छह पद। हे यहोवा, ऐसा कर कि मेरा अंत मुझे मालूम हो जाए, और यह भी कि मेरी आयु के दिन कितने हैं, जिससे मैं जान लूं कि कैसा अनित्य हूं। देख, तूने मेरी आयु बलिष्ठ भर की रखी है और मेरी अवस्था तेरी दृष्टि में कुछ है ही नहीं। सचमुच सब मनुष्य कैसे ही स्थिर क्यों ना हो जाए तो भी व्यर्थ ठहरते हैं। छठवां पद सुनिए क्या लिखा हुआ है। सचमुच मनुष्य छाया सा चलता फिरता है। छाया, हमारा जीवन एक छाया के रूप में दिखाई दिया यहाँ पर। सचमुच मनुष्य छाया सा चलता फिरता है, सचमुच वे व्यर्थ घबराते हैं। वो धन तो संचय करता है, परंतु नहीं जानता कि उसे कौन लेगा, उसे कौन लेगा। प्रभु यीशु मसीह ने एक बात कही सुसमाचार में कि एक मनुष्य ने खूब धन इकट्ठा कर लिया, खूब धन इकट्ठा कर लिया, और धन इकट्ठा करने के बाद आराम से बैठा और कहा, अरे ओ प्राण, तूने बहुत इकट्ठा धन इकट्ठा कर लिया है, अब सुख चैन से जी और एंजॉय कर। पीछे से एक आवाज आती है, अरे ओ मूर्ख, आज अगर तेरे से ये जीवन ले लिया जाए तो ये धन किसका होगा? <laughs> बहुत ही जबरदस्त बात यहाँ पर हम देखते हैं। किसका होगा? क्या हम अपने धन पर भरोसा रख सकते हैं? क्या हम अपने प्लानिंग पर भरोसा रख सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि हमारा जीवन क्या है? अनिश्चित है। उसका कोई गारंटी नहीं है कल क्या होगा, आज क्या होगा। अब उन उन लोगों को देखिए, उनके बारे में सोचिए जो ट्रेन में गए, बड़े उत्सुकता के साथ बाय बाय किया होगा, अच्छा फिर मिलेंगे, लोगों ने कहा होगा पहुँचते ही फोन कर देना, हाँ हाँ, और फोन डेड पड़ा रह गया, कोई फोन नहीं आया। वो करीब 300 लोग मौत की नींद, दर्द वाली, दर्दनाक वाली मौत की नींद में सो गए। यही है जीवन की पहेली, जीवन और उसके बाद मौत। बाइबल में कई बातें इसके बारे में लिखा हुआ, मैं कुछ और एक दो पद आपके सामने पढ़ना माँगता हूँ। पाता पाया जाता है भजन संहिता उसका नब्बे, भजन संहिता उसका नब्बे, और चलिए देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है, और उसका दस और बारह पद, दस और बारह पद। हमारी आयु के वर्ष सत्तर तो होते हैं, और चाहे बल के कारण अस्सी वर्ष भी हो जाए तो भी उनका घमंड केवल कष्ट और शोक ही शोक है, क्योंकि वह जल्दी कट जाती है और हम जाते रहते हैं। लो साहब, यह है परमेश्वर का वचन, यह है जीवित वचन जो जीवन की सच्चाई को बताता है कि हम अपने जीवन पर कोई घमंड नहीं कर सकते हैं, कोई भरोसा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये हवा के समान आती है और आंधी के समान चली जाती है। ये वो धुआँ है जो थोड़े दिन दिखता है और उसके बाद खत्म।
लिखा हुआ है, ग्यारहवां पद भी मैं पढ़ लेता हूँ आपके लिए। बारहवां पद, तेरे क्रोध की शक्ति को और तेरे भय के योग्य रोष को कौन समझ सकता है? हमको अपने दिन गिनने की समझ दे कि हम बुद्धिमान हो जाए। जी हाँ, आपको और मुझको ये देखना है कि ये जो जीवन है जो परमेश्वर ने दिया है, इसको हम बुद्धिमत्ता के साथ इस्तेमाल करें। जी हाँ, परमेश्वर हमें बुद्धि दे कि किस प्रकार से हम अपना जीवन व्यतीत करें। परमेश्वर ने हमें जीवन दिया है कि हम उसकी महिमा के लिए जीवन व्यतीत करें, चाहे वो आ, हमारा जीवन तीस साल, पैंतीस साल, चालीस साल, दस साल, सत्तर, अस्सी, नब्बे जो भी है, उसके बारे में तो हमें पता नहीं है, लेकिन इसके बारे में पता है कि जिसने हमें जीवन दिया है हम उस आ, उसकी महिमा कर सकें। ये बहुत जरूरी है। अच्छा, चलिए एक और बात, रहस्य की बात मैं बताना माँगता हूं जो पाया जाता है इब्रानियों की पत्री, इब्रानियों की पत्री उसका नौ अध्याय और उसका सत्ताईस और अट्ठाईस पद, बहुत भयंकर पद है यहां पर। और जैसे मनुष्य के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है, वैसे ही मसीह भी बहुतों के पापों को उठा लेने के लिए एक बार बलिदान हुआ, और जो लोग उसकी प्रतीक्षा करते थे उनके उद्धार के लिए दूसरी बार बिना दूसरी बार बिना पाप के दिखाई देगा। जी हाँ, परमेश्वर आपको और मुझको एक जीवन देता है। कई लोग भी विश्वास करते हैं भैया मरने के बाद दूसरा कोई और आ, आ, जीवन आएगा और कहीं और हम जन्म लेंगे। गलत, ये तो गलत धारणा है, ये तो मिथ्या है। बाइबल जो जीवित परमेश्वर का वचन है, सत्य वचन कहता है सिर्फ एक ही जीवन आपको और मुझको मिलता है। हम उस जीवन से क्या करते हैं, ये बहुत जरूरी है कि हम उस जीवन में, इस जीवन में यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता माने, इससे पहले कि बहुत लेट हो जाए। अब वो तीन सौ या ढाई सौ लोग जो मारे गए एक्सीडेंट में, मुझे नहीं पता कितने लोगों ने प्रभु को ग्रहण किया, मैं कहना भी नहीं चाहता, परमेश्वर जानता है, और वो अनंत काल की अवस्था में पहुँच गए हैं। बाइबल बताती है कि जीवन के बाद सिर्फ दो ही जगह है जहाँ पर हम जाएँगे, नरक या स्वर्ग। नरक या स्वर्ग। यदि हमने जीते जी प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में उद्धारकर्ता ग्रहण किया है, अपने पापों से पश्चाताप किया है, विश्वास किया कि वो मेरे पापों के लिए मारा गया, गाड़ा गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, मेरे लिए आ रहा है, तो हमारा नया जन्म होता है और हमारे पाप क्षमा होते हैं और मरणोपरांत, मरने के बाद हम स्वर्ग में सीधा परमेश्वर के पास पहुंचेंगे। पर किंतु यदि हमने जीते जी यीशु मसीह का इनकार किया, उसको नहीं माना और अपने ही मनसा के अनुसार चलते रहे, तो मौत के बाद सिर्फ नरक के अलावा और कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये जीवन, देखिए, ये जो शारीरिक मौत है ये जीवन का अंत नहीं है। इससे बा-, इसके बाद भी एक है, या तो ज-, अनंत जीवन या अनंत मौत। मैं आपके लिए पढ़ना माँगता हूं प्रकाशित वाक्य और उसका बीसवां अध्याय। प्रकाशित वाक्य उसका बीसवां अध्याय और उसका चौदह और पंद्रह पद। यह है परमेश्वर का वचन, सत्य वचन। और मृत्यु और अधोलोक भी आग की झील में डाले गए। यह आग की झील तो दूसरी मृत्यु है। और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तक में न लिखा हुआ न मिला, वो आग की झील में डाला गया। यह नरक है। यदि हमारा नाम जीवन की पुस्तक में नहीं है, यदि हमने प्रभु यीशु मसीह का इनकार किया, तिरस्कार किया, उसको ग्रहण नहीं किया, उसके उद्धार के प्लान को अपने जीवन में नहीं अपनाया, तो हमारा नाम जीवन की पुस्तक में नहीं होगा। और मरने के बाद हम हमेशा हमेशा के लिए अनंत नरक में होंगे। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये परमेश्वर का वचन कह रहा है। ये आपके लिए और मेरे लिए बड़ी चेतावनी की बात है। आप जो परमेश्वर का वचन सुन रहे हैं, मेरी ऐसी आशा है कि आप जो सुन रहे हैं, आपने अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दिया है। यदि नहीं दिया है तो आप तैयार हो जाएँ, अभी इसी समय उस परमेश्वर पर, यीशु मसीह पर विश्वास करें। प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? यूहन्ना उसका चौदह अध्याय और छह पद, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। यह परमेश्वर का वचन है। तो सिर्फ एक ही मार्ग है, एक ही सत्य है, एक ही जीवन है, और वो है प्रभु यीशु मसीह, जो 2000 वर्ष पूर्व हमारे लिए अपनी जान, अपना बलिदान क्रूस पर दिया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। ये आपका मेरा कर्तव्य है कि इस जीवन में जब तक हमारे पास जीवन है, आज इसी समय प्रभु को ग्रहण करें, ताकि मरने के बाद जो हमारा जीवन जो भी हो, चाहे पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे साल, हम प्रभु के साथ हमेशा रहें। ये गुड न्यूज है। लेकिन, लेकिन यदि हम इस जीवन में प्रभु को ग्रहण नहीं करते हैं तो इससे भी भयंकर मौत, जिसे हम कहते हैं आत्मिक मौत, परमेश्वर से अलग नरक में होगा।
मेरे प्रियो, हम इस जीवन को जो प्रभु यीशु मसीह देता है, अनंत जीवन, उसका हम अब इस जीवन में और आने वाले जीवन में भी अनुभव कर सकें। ट्रेन एक्सीडेंट जो हुआ, बहुत दुखद है, बहुत दुखद है। मैं भी इसको देख करके बहुत हैरान है, मेरे आँखों में आँसू आ गए। I am sure आपके जीवन में जब इसको देखा, सुना, कैसा कैसा वो दर्द में तड़प रहे होंगे उस समय जब ये बात हुई। दो जून को सात बजे के करीब शाम को उड़ीसा में, बालासोर जगह में। मैं कई बार उस जगह से गुजरा है, बहुत प्यारी जगह है, सुंदर जगह है, लेकिन चट्टानों से और ग्रीन वादियों से भरा पड़ा, लेकिन वहीं पर ये मौत वहाँ पर छाया हुआ है। मेरे प्रियो, परमेश्वर दो जीवन नहीं देता, एक ही जीवन देता है, और उसी जीवन में हम अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को सौंपे, इससे पहले कि बहुत लेट हो, क्योंकि मौत तो कभी भी आ सकती है। इनके जीवन में इन्हें क्या पता था कि रास्ते में ये हमेशा हमेशा के लिए मौत की नींद सो जाएँगे। तो यहाँ पर लिखा है, हम जीवन को आ, आ, जीवन की जो अनिश्चितता है उसको ध्यान में रखते हुए उस जीवन की आशा करें जिसने कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ, कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता सिर्फ मेरे द्वारा। क्या आपने उस जीवन को ग्रहण किया है? यीशु मसीह को ग्रहण किया है? आप इसी समय प्रार्थना करें, प्रभु मैं विश्वास करता हूँ, मैं विश्वास करती हूँ कि तू मेरे लिए क्रूस पर मारा गया, मेरे पापों के लिए तू बलिदान हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। मैं विश्वास करती हूँ, करता हूँ, और आज मैं अपना जीवन तुझे देता हूँ, देती हूँ। पश्चाताप करें अपने पापों से और देखेंगे आप परमेश्वर आपके पापों को पश्चाताप, पा, पापों, पापों को माफ करेंगे और आपका नाम जीवन की पुस्तक में होगा। भाई मेरा नाम तो जीवन की पुस्तक में है। क्यों? क्योंकि मैंने कई साल पहले जब मैं टीनेजर था उस समय प्रभु को ग्रहण किया। तो इस जीवन में आप निश्चित हो जाइए, जब आप प्रभु यीशु मसीह पर जो जीवन का स्रोत है उस पर आप विश्वास लाते हैं। सो मेरे प्रियो, आइए हम उन लोगों के लिए प्रार्थना करें जो पीछे रह गए हैं, विशेष करके आ, वे जीवन के बारे में सोचे, विशेष करके जो उड़ीसा में जो हादसा हुआ है। लेकिन उसके साथ साथ आप अपने बारे में भी सोचें, क्या मैं प्रभु यीशु से मिलने के लिए तैयार हूँ? अगर वो आए तो क्या मैं उसके लिए मिलने के लिए तैयार हूँ? या मैं इस दुनिया से जाऊँगा तो क्या मैं प्रभु यीशु मसीह के साथ अनंत जीवन जीऊँगा? इससे हम बहुत भारी एक लेसन सीखते हैं, एक सीख है अनंत जीवन के बारे में। परमेश्वर आपकी अगुवाई करे कि आप इस अनंत जीवन को प्राप्त कर सके। आमीन।